And welcome back my dear soul family. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। आज की जो वीडियो है वो love vibration के ऊपर बेस्ड है। lawofattraction में हम अपनी एनर्जी के थ्रू love vibration भेजते हैं एंड अपने किसी भी रिश्ते को बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही ब्यूटीफुली तरीके से सुधार सकते हैं, सही कर सकते हैं। एंड सारी प्रोसेस बताने से पहले कंफर्म कर दूँ कि ये सिर्फ हस्बैंड वाइफ या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के लिए ही नहीं है, ये हर रिलेशनशिप के लिए है एंड हर रिश्ते पे काम करता है। जैसे माँ बाप के लिए ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर, फूआ फूफा, भाई बहन, अपने बच्चों के लिए, आप किसी के लिए भी या फिर अपने पार्टनर के लिए भी, आप किसी के लिए भी love vibration भेज सकते हैं। एंड सबसे खुशी की बात है कि ये बहुत फास्ट वर्क करता है। तो अगर आप love vibration भेज के और रिश्ते को सुधारना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा बिना स्किप किए। एंड चैनल पे आप नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, क्योंकि इस चैनल पे हर रोज़ दो वीडियो अपलोड होती हैं और उस वीडियो से आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन की ओर ले जा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि love vibration के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले उस इंसान की एक तस्वीर होनी चाहिए जिसके लिए आप love vibration भेजना चाहते हैं, यानी जिसके साथ अपना रिलेशनशिप सही करना चाहते हैं आप। उसकी ऐसी तस्वीर हो जिसमें उसने एकदम आई कांटेक्ट सही ढंग से बनाया है, मतलब जो फ़ोटो है उसमें जो इंसान है वो देख रहा है तो आपको ऐसे महसूस होना चाहिए कि वो आपकी तरफ ही देख रहा है, आप ही को देख रहा है। अब आप लोग क्वेश्चन करें इससे पहले मैं कंफर्म कर दूं कि तस्वीर एल्बम वाली भी हो सकती है, फ़ोटो फ्रेम वाली भी हो सकती है। अगर ये दोनों नहीं है तो आप फ़ोन में अगर उनका फ़ोटो रखे हों तो आप फ़ोन अपना ले लें एंड फ़ोन को एयरप्लेन मोड में डालना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि ये टेक्निक करते टाइम अगर आपको कोई दस मिनट के अंदर डिस्टर्ब कर दिया तो आप ये love vibration वाली जो टेक्निक है वो सही ढंग से नहीं कर पाएंगे। अब आपने तस्वीर ले ली, तस्वीर लेने के बाद आपको एक शांत जगह ढूंढनी है जहाँ पे दस मिनट तक कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। अब आप उस शांत जगह पे किसी भी रूम में या कहीं भी जहाँ भी आप कंफर्टेबल फील करते हो वहाँ पे उस तस्वीर को लेके बैठ जाइए एंड गौर से देखिए, ऐसे देखिए जैसे आप उसकी आँखों में देख रहे हैं। आपको महसूस होगा कि जब आप ऐसा करते हैं तो आपको लगेगा कि वो इंसान भी आपको ही देख रहा है।
ऐसा करते करते 20 से 30 सेकंड हो या फिर एक मिनट हो, क्योंकि हर किसी का रिलेशनशिप एक जैसा नहीं होता है। कुछ लोगों का रिलेशनशिप बहुत ही डीप होता है एंड कुछ लोगों का नॉर्मल होता है। तो जैसा भी रिलेशनशिप है उसी तरह से उतना ही टाइम में आप कनेक्शन भी बना पाएंगे। अगर बहुत ज़्यादा गहरा रिश्ता है तो आपको 10 से 15 सेकंड में ही लगेगा कि आपने कनेक्शन बना लिया है एंड आप उनके सामने खड़े होकर उनको देख रहे हो और वो आपको देख रहे हैं। लेकिन अगर आपका रिश्ता नॉर्मल है तो आपको थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन काम ज़रूर करेगा ये। अब जबकि आपको उनकी आंखों में देखते देखते पंद्रह बीस सेकंड हो गए हैं, तीस सेकंड हो गए हैं या फिर एक मिनट तक आपने देख लिया है और आपको फील होने लगा है कि आपका कनेक्शन बन गया है उनके साथ, तो आप उस तस्वीर को रखिए साइड में एंड डीप ब्रीथिंग कीजिए, यानी लंबी सांस लीजिए एंड थोड़ी देर तक उसे होल्ड रखिए और उसके बाद सांसों को छोड़िए। सांसों को छोड़ने के बाद आपको फील होगा कि आप सबकॉन्शियस माइंड से उनके साथ कनेक्ट हो चुके हैं एंड इस टाइम पे आप जो भी उनसे बोलेंगे वो उन सारी बातों को सुन सकते हैं, आपको आंसर कर सकते हैं। तो अब आप अपनी आंखों को धीरे धीरे बंद कीजिए एंड सोचिए कि सबसे खूबसूरत कौन सा समय था, कौन सा पल था जो आपने उनके साथ बिताया था। यानी अपनी क्वालिटी टाइम को याद कीजिए, जो भी क्वालिटी टाइम स्पेंड किया था आपने उनके साथ उसे याद कीजिए, महसूस कीजिए, जैसे आप पहली बार मिले हों या फिर अगर माँ बाप का रिश्ता हो तो जैसे आपकी माँ या पापा प्यार करते थे, सहलाते थे, मतलब जिस तरह भी आपको लाड लगाते थे एंड आपको वो टाइम बहुत पसंद था, उस टाइम को आप याद कीजिए और फील कीजिए जैसे कि वो सारी चीज़ें अभी आपके साथ हो रही हैं एंड आप उन सारी चीज़ों को महसूस कर रहे हैं। वो चाहे साथ में पार्क में घूमना हो, टेंपल जाना हो या फिर कहीं मूवी देखने जाना हो, चाहे जैसी भी टाइमिंग होगी वो आपको अच्छे से पता है और आप उस टाइम को फिर से जी रहे हैं अभी इस वक्त, और आपके फेस पे एक प्यारी सी स्माइल आ चुकी है एंड आप बहुत खुश हैं, बहुत खुश हैं। अब आपने उस मोमेंट्स को विजुलाइज करते हुए रिक्रिएट कर लिया है, तो आपको क्या करना है कि उस तस्वीर को साइड में रख देनी है एंड अपने राइट हैंड को अपने हार्ट के ऊपर रखना है।
यानी अपने दाहिने हाथ को अपने दिल के पास रखना है एंड अपनी धड़कनों को महसूस करना है। आपको फील होगा कि आपके दिल में एक अजीब सी वाइब्रेशन हो रही है और अब आपको उस वाइब्रेशन को पूरी बॉडी में फैलने देना है। अब जैसे जैसे ये वाइब्रेशन आपकी पूरी बॉडी में फैलेगी, आप अपनी पूरी बॉडी में एक अजीब सी ऊर्जा और एक अजीब सी खुशी फील करेंगे। बॉडी के हर पार्ट से आप खुश हो रहे हैं। अब जिस मोमेंट्स को रिक्रिएट करके आप इतनी खुशी फील कर पा रहे हैं, ये सोचिए कि सेम उसी मोमेंट्स में आपके सामने वो पर्सन खड़ा है एंड आपके बहुत करीब है, जस्ट आपके सामने। अब जबकि वो इंसान आपके इतना करीब आ चुका है तो आप उससे बोलेंगे I love you, I really really love you and आप मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल हो, बहुत ज़्यादा। You are very very special for me. आप दुनिया की सबसे ज़्यादा ख़ास एंड सबसे ज़्यादा स्पेशल इंसान हो मेरे लिए एंड ये बात हंड्रेड परसेंट ट्रू है। तो अब आपने अपना काम कर दिया है, अब आप अपने हाथों को हटा लीजिए अपने हाथ के ऊपर से एंड अब आप धीरे धीरे उस मोमेंट से बाहर निकलिए, यानी जहाँ पे आप अपनी सोच के द्वारा पहुँच गए थे वहाँ से अब धीरे धीरे बैक हो जाइए, वापस आइए एंड अपनी आँखों को खोल लें। अब आप 21 दिन तक अगर इसे फॉलो कर लेते हैं तो आपका कोई भी रिलेशनशिप हो, कितना भी ख़राब हो गया हो, उसे सही होने से कोई रोक ही नहीं सकता। कुछ लोगों को तो 24 घंटे में रिज़ल्ट मिलता है क्योंकि उनका जो कनेक्शन होता है वो बहुत गहरा होता है। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी एनर्जी लगाते हैं, जितनी पॉजिटिव एनर्जी लगाएंगे उतना ही फास्ट वर्क करता है। ये गारंटी है कि 24 घंटे में भी करता है। तो आप देख लीजिए कितनी पॉजिटिविटी के साथ कर रहे हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को क्या करना है, आप सभी को करना है खुद से बहुत बहुत सारा प्यार। खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you guys.